हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है plastic water tank versus stainless steel water tank. अगर आप कंफ्यूज हैं अपने घर में कौन सा water tank लगवाएं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, इसलिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। जैसे कि आप सभी को पता है, इन स्टोरेज water tank का यूज़ हम अपने घरों की छत पर पानी स्टोर करने के लिए करते हैं और ये water tank पाइपलाइंस के द्वारा हमारे किचन, बाथरूम, टॉयलेट आदि से जुड़े होते हैं ताकि स्टोर्ड वाटर को आप यूज़ में ला सकें। पर क्या आपको पता है, पानी को सिर्फ स्टोर करने से ज़रूरी है पानी को सेफली स्टोर करना, ताकि स्टोर्ड वाटर में किसी तरह का कंटेमिनेशन ना हो और वह एल्गी और बैक्टीरिया से फ्री रहें। और इस वीडियो में आप यही जानेंगे कि कौन सा water tank पानी को स्टोर करने के लिए सबसे सेफ है। चलिए दोनों में डिफरेंस देखते हैं। सबसे पहले plastic water tanks की बात करते हैं। Plastic water tank light weight होते हैं, जिसके कारण इनको ट्रांसपोर्ट और इंस्टॉल करने का खर्च भी कम आता है। plastic tanks में जंग लगने का डर नहीं होता, इसलिए इनकी लाइफ भी काफ़ी अच्छी होती है। क्योंकि plastic tank को मैन्युफैक्चर करना आसान होता है, इसलिए यह बहुत सस्ते और affordable होते हैं। affordable होने के कारण से ही यह काफ़ी पॉपुलर होते हैं और मैक्सिमम घरों में आपने plastic water tank ही लगे हुए देखे होंगे। plastic tanks आपको बहुत से अलग-अलग रेंज, साइज़ और शेप में मिल जाते हैं। जैसे क्वालिटी की बात करें तो plastic tank आपको दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर, छः लेयर आदि क्वालिटी में मिल जाते हैं। साइजेस की बात करें तो plastic tank आपको 200 लीटर, 500 लीटर, 700 लीटर, 1000 लीटर, 2000 लीटर, 4000 लीटर आदि वाटर स्टोरेज कैपेसिटी के साथ मिल जाते हैं। सिमिलरली plastic water tank आपको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों ही शेप्स में आपको मिल जाएंगे। मटेरियल यूज़ और टेक्नोलॉजी के बेसिस पर बात करें तो plastic water tank दो तरह के आते हैं। पहला है roto moulded plastic water tank और दूसरा है blow moulded plastic water tank. Roto moulded tanks को बनाने के लिए लो डेंसिटी पॉलीथिलीन plastic का यूज़ किया जाता है और इसे बाय एक्सियल रोटेशन मशीन पर घुमाकर बनाया जाता है। रोटो मोल्डेड टैंक्स बनाने की एक पुरानी प्रक्रिया है, जिसकी वजह से इनकी मैन्युफैक्चरिंग में अधिक समय लगता है। एक हज़ार लीटर टैंक को बनाने में करीब 30 मिनट तक लग जाते हैं, जिसकी वजह से इनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी हाई होती है। इन रोटो मोल्डेड टैंक की कॉस्ट ब्लो मोल्डेड टैंक से हाई होती है। रोटो मोल्डेड टैंक आपको बड़े से बड़े साइज़ में भी मिल जाते हैं, इनमें साइज़ का कोई इशू नहीं आता। वहीं दूसरी तरफ ब्लो मोल्डेड टैंक्स को ब्लो मोल्डिंग टेक्निक से बनाया जाता है। जिस तरह हम गुब्बारे को फुलाते हैं, कुछ इस तरह से ही इन टैंक्स को फुला कर बनाया जाता है। इसे हम टैंक बनाने के लिए एक लेटेस्ट टेक्निक भी कह सकते हैं। ब्लो मोल्डेड टैंक को बनाने के लिए एच डी आर ई यानी कि हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन plastic का यूज़ किया जाता है। इस टेक्निक द्वारा काफ़ी कम समय में वाटर टैंक्स को बना लिया जाता है।
जिस वजह से इनकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी लो होती है और रोटोमोल्डेड टैंक से इनका प्राइस भी कम होता है। बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो दोनों ही टैंक की क्वालिटी सिमिलर होती है। इसमें ध्यान देने वाली बात सिर्फ इतनी है कि यह टैंक दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर, छः लेयर आदि क्वालिटी में मिलते हैं और टैंक में जितनी ज़्यादा लेयर होगी उसकी वॉल थिकनेस उतनी ही मोटी और मजबूत होगी। वॉल थिकनेस से मतलब टैंक की थिकनेस से है। जैसे कि आपको पता है इन टैंक्स को छतों पर रखा जाता है, इसलिए मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज भी इन एक्स्ट्रा लेयर के बदले आपसे एक्स्ट्रा चार्ज कर पाते हैं। फीचर्स जैसे कि heat resistance, UV resistance, algae और फंगल रेजिस्टेंस आदि फीचर के साथ इन टैंक को बेचती है। चलिए अब stainless steel tanks के बारे में डिटेल में समझते हैं। Stainless steel tank को समझने के लिए आपको सबसे पहले टैंक के स्ट्रक्चर को समझना होगा। Stainless steel tanks भी तीन से छः लेयर में बने होते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम पाँच लेयर वाला टैंक ले लेते हैं। इस टैंक में stainless steel की एक इनर लेयर होगी, उसके ऊपर second layer nitride thermal insulation की होगी, तीसरी लेयर पीयू पफ इंसुलेशन की होगी, चौथी लेयर ग्लास वूल की होगी जो कि फायर रेजिस्टेंट होगी और पांचवी लेयर जो कि टॉप लेयर होगी वह भी stainless steel की होगी। इस वजह से यह टैंक बहुत ही ड्यूरेबल और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। लॉन्ग रन में ऐसे टैंक लगाना एक अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी। Stainless steel से बने होने के कारण इन टैंक में रस्ट भी नहीं लगता और यह सभी इन्वायरमेंटल कंडीशन के लिए बहुत ही सुटेबल होते हैं। यह tank high temperature, hot water और अदर लिक्विड्स के लिए सुटेबल होते हैं। इन टैंक को क्लीन करना और क्लीन रखना बहुत आसान होता है क्योंकि इनके बॉटम में एक क्लीनिंग वेल दिया गया होता है। पीने के पानी के लिए यह टैंक सबसे अच्छे टैंक माने जाते हैं क्योंकि इन टैंक्स में बैक्टीरिया, फंगल और केमिकल रिएक्शन आदि जैसी समस्या नहीं होती। यह टैंक देखने में बहुत ही प्रीमियम लगते हैं और प्रॉपर्टी की वैल्यू को भी बढ़ाते हैं। चलिए अब देखते हैं ये टैंक कितनी क्वालिटीज़ में आते हैं और इनके क्या अंतर है। ऐसे टैंक करीब तीन से चार अलग अलग क्वालिटीज़ में आते हैं। पहला जिसमें इनर लेयर जिसमें पानी स्टोर होता है और आउटर लेयर जो प्रोटेक्टिव लेयर होती है, दोनों ही एस एस तीन सौ चार में बनाई जाती हैं। दूसरा जिसमें inner layer tank S S तीन सौ सोलह एल की होती है और आउटर लेयर एस एस तीन सौ चार की ही होती है। यह तीन सौ सोलह एल स्टील सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट को बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, जिस वजह से इन्हें सर्जिकल स्टील भी कहा जाता है। तीसरी क्वालिटी जिसमें इनर लेयर 316 टी I steel की होती है और आउटर लेयर 304 स्टील की होती है। चौथी क्वालिटी जिसमें इनर लेयर डुप्लेक्स स्टील 2205 की होती है और आउटर लेयर 304 ग्रेड स्टील की होती है। चलिए आपको देते हैं कुछ बाइंग टिप्स ताकि आप अपने लिए सही टैंक का सिलेक्शन कर पाएँ। अगर आपका बजट कम है तो plastic water tank लीजिए और बजट का इशू नहीं है तो एसएस टैंक लीजिए। अगर आप plastic water tank ले रहे हैं तो इसे सनलाइट से बचाने के लिए उस पर शेड ज़रूर लगवाएँ ताकि उसे यूवी रेज से बचाया जा सके और ऐसा करने से फंगल और बैक्टीरियल ग्रोथ भी कम होगी।
एसएस टैंक यूवी रेजिस्टेंस होते हैं और ऑल वेदर फ्रेंडली भी होते हैं। इनमें फंगल और बैक्टीरियल ग्रोथ भी नहीं होती, इसलिए यह सेफ़ है, इन पर किसी भी शेड की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप एसएस टैंक खरीद रहे हैं तो पहले अपने एरिया का वाटर टीडीएस लेवल चेक कर लें। अगर टीडीएस हज़ार से ज़्यादा है तो एस एस तीन सौ सोलह एल स्टील वाला स्टील टैंक लें, क्योंकि एस एस तीन सौ चार में कोरोजन की प्रॉब्लम हो सकती है। नहीं तो वाटर सॉफ्टनर लगवाएँ और कोई भी टैंक यूज़ करें। plastic tank लेने से पहले टैंक की थिकनेस और वेट ज़रूर चेक करें। सिमिलरली एस टैंक की इनर लेयर की थिकनेस कम से कम एक एम mm लें। फाइनली टैंक अच्छे नॉन ब्रांड का लें और वारंटी क्लेम करने के लिए इनवॉइस बिल ज़रूर लें। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimension.